नमस्ते दोस्तों आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल फूट कॉर्णर में आज हम बनाएंगे मिक्स भीज और पंचमेला की सबजी अगर आप रोज एकी तरह की सबजी खाकर बोर हो गए हूँ तो एक बार इस तरह सबजी बना कर देखें अपने पसंद की कोई भी सबजी ले सकते हैं चार मेडियम साइज के टमाटर अदरख का टुकुड़ा छह साथ हरी मिर्च बीस से पचीस ग्राम खस-खस जीरा तो चमच सौंप एक चमच काला जीरा आधा चमच तेजपत्ता तीन से चार पत्ता तीन से सूखे मसालों में धनिया पाउडर तीन चमच अमचूर पाउडर दो चमच गरम मशाला दो चमच सबजी मसाला दो चमच नमक और हल्दी एक चमच तो चलिए सुरू करते हैं चट पटी सबजी बनाना सबसे पहले हम मिक्सी में खसकस टमाटर अधरक और हरी मिर्च को डालेंगे ये सब मैं धो चुकी हूँ अब इसका पेस्ट बना लेजिए पेस्ट इस तरह का दिखेगा सारी सबजीयों को छिल कर काट लें इन्हें अच्छी तरह से धो लेजिए लगबक दो चमच तेल गर चलिए अब हम एड़ करते हैं कटे वे आलू ये कच्चे आलू है इनको मैं आप पसे नकप पड़ते हैं सबस्ते हैं चलिए अब डालते हैं नमक और हल्दी नमक आप अपने स्वाद के अनुसार कम या ज्यादा डालिए इसको अच्छी तरह से चम्मच से मिला लिजिए अब कडाई को कवर कर दें और मीडियम फ्लेम पर सबजी को 6-7 मिनट के लिए पकने दें इसे बीच में चला लें या फिर मिच पॉडर और तयार किवे मसालों का पेष्ट इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लिजे इस पॉष्टिक सब्जी को 5 मिनटक पकाईए अब इसमें कसूरी मेथी डालिए इससे अच्छा फ्लेवर आता है आप डालिए गरम मशाला अब इसमें सब्जी मसाला डालेंगे अगर आपको सब्जी मसाला पसंद नहीं है तो ना डालें इसे अच्छी तरह चलाइए देखिए कितनी अच्छी चटपटी सब्जी बनी है इसे कसूरी मेथी या धनिया की पत्तियों से गार्निश करें इस मिक्स भेज रेसिपी गोज भेरी वेल विट रोटी पूरी और पराठ झालें